आप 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 दोस्तों इनकंसिस्टेंट गेम लूप का जो इनकंसिस्टेंट वहला उस पर यह मेरी तीसरी और फाइनल वीडियो है आप शूर के यह तीसरा solution मैंने अब निकाला है इसके बाद आपको किसी और solution की जूरत नहीं पड़ेगी क्योंके फुल और final solution है इसके बाद ना ही मेरी को inconsistent वाले error पर मुझे नहीं लगता कि आपको वीडियो आएगी क्योंकि इसके बाद जूरत ही नहीं पड़ेगी और पहले दो वाली जो error आ रहे थे पहले दो solution मैंने आपको बताए थे वह solution इतने permanent नहीं थे जितना यह है मैं आपको इसका आज इसकी वज़ा भी बताऊंगा और इसकी इसका solution भी बताऊंगा क्योंकि अगर वज़ा आपको पता लग गई तो जाहरी बात है कि फिर आप इसका solution तो वज़ा पता लगी तो solution भी दूर नहीं लेंगे तो इसकी वज़ा पहले तो यह है कि जिस server पर हमारा internet मतलब कि पाकिस्तान और एशिया एशिया रिजन का जिस server से internet connect होता है game loop पे जो file download होती है वो उस server पर compatible नहीं होती हमारा जो game loop है वो हमने download किया है किसी और server पर यह यह को कि कुछ फाइल जो game loop ने हमें दी है जो game loop को install करते हैं वो files और जो बाद में जो हमारा server server पर हम update करते हैं files compatible नहीं होती एक जैसी नहीं होती इस वजह से यह error आता है अब इसका solution जाहरी बात है पता लग गया होगा नहीं तो मैं बता देता हूं इसका solution है जी आप proxy download करें कोई भी proxy app download करें और वहां से इसको update करने ही कोशिश करें कि यानि कि कोई भी express proxy या कोई भी VPN gate मैं VPN gate से कर रहा हूं मैंने VPN gate से किया है मैं आपको बता देता हूं कि आप यह proxy download करने का तरीका मैं आपको बाद में बताऊंगा फिलाद मैं आपको बताता हूं कि मैंने या पर download किया हुआ है यहां से आप इस file को आप install कर लेंगे और install होने कम थोरा से इंतिदार करते हैं तब तक मैं आपको बता दूँ कि भाई जान अकर आपका और उधार चुगाना हर बंदे पर फर्द है भाई देख लो ओके इंस्टाल हो रहा है साथ ही अपने दोस्तों को भी बता देना यार उन्हें भी उनका भी बदा करते ना अगर कोई पूछे भाई यह मेरा error सोल नहीं हो रहा तो उसको जरूर बता देना कि भाई जान एक बंदा है यूवी गेम्स आहा क्या बंदा है और क्या सुलूशन देता है यार कमाल कर देता है अच्छा जी यहां से आप next करेंगे next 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 अब करना आता है थोड़ा सा वेट करेंगे अब ओके जब यहां से इसको उपन करें यह जो तो पर इसको क्लोस करते हैं यहां से आप ओपन करें यहां पर इस जगह पर आपने डेवल क्लिक करने कि ओके यहां से आप कोई भी कोई भी आप IP address को IP address से कुनेक्ट करने जिसकी आपको लगता है कि पिंग अच्छी आ रही है यह जिसका कुनेक्शन स्ट्रोंग है वहां से आप यह मुझे सबसे बैस लगता है सबसे टोप पर भी आपका भी बैस राजेगा तब भी जब मैंने अपडेट किया था तब भी मैंने पहले नभड़ वादा ही स्ट्रोंग होन ना जिर्म करने का अब कि देखने सकता है तो फिर क्लाश करते निहां और फिर तो इनक्राइबी १ार स्टी będzie आप इंटरनेट कंपियूटर के साथ तो सम्झो कि आपका इप लगा vitro प्रोपली लग शूकी है भर ऑ अब अब डेट पर जडिक कर सकते हैं अब डेट करेंगे तो आपका गेम लूप अपडेट होजेगा यह तरीका और मैं आपको बता देता हूं कि यहां से जब गेम लूप मैंने उपन किया तो मैं आपको आपन करके बतारूं कि बाइजन ऐसे ओपन होगा कुछ लो कहते हैं जी प्रोक्सी लगाने के बाद गेम लूप नहीं चलता है लेकिन आपकी पिंग बहुत जादा हाई चली जाती है क्यूंकि है क्यूंकि IP अब्रेश चेंज किया होता है अपने और अपकी अप्डेट करने के बाद यहां से आप इसको disconnect करें और control पैनल में जाकर मैं आपको जाकर दिखा देता हूं अनिस्टाल करने का भी तरीका बता रहूं ताके बाद में आपको प्रोब्लम ना हो के भई हमने इस्टाल तो कर लिया गेमलूप भी अपडेट हो गया लेकिन गेमलूप की पिंग नहीं सेट कर दें ठीक है यहां से आप इसको अनिस्टाल कर देंगे यास ओके अब आप बेतर है कि एक बार पीसी को रिस्टार्ट कर लें ताके कुनेक्शन आपका दुबारा स्टेबल हो जाए ना भी करें तो भी चलेगा उसके बाद आप गेम लूप को ओपन करें और गेम को इंज इंस्टाल की थी उसको आप वीपीएंगेट से मैंने आपको बताया उसको आप डिलीर कर लें अब इसको डाउनलोड करने का तरीका बहुत सी प्रोक्सी जो हैं वह आपको फ्री नहीं मिलती वह आपको प्रचेस करनी पड़ती है लेकिन यहां पर आपको वीपीएंगेट आप किसी भी टोरेंट साइट पर जाकर वीपीएंगेट टाइप करके सर्च करें और वीपीएंगेट को आप डाउनलोड करने इसको आपको परचेस नहीं करना पड़ेगा यह बिल्कुल फ्री है किसी भी टोरेंट साइट से आप जाकर वीपीएंगेट को डाउनलोड कर स करते हैं मैं ट्राइ करता हूं लिंक देने की अगर लिंक मिला आपको तो वहां से करने नहीं तो आप अचा थेया में करने का टाइम नहीं मिलता हैं नहीं और साथ ही मैं स्ट्रीम पर भी वापिस आ है। हैं मैं वापिसआ हैं तो तब तक के लिए टेक चीर इनज्विव